नमस्कार, न्यूज रूम में आप सभी का स्वागत है। अमेरिका में सैंतालीसवें राष्ट्रपति के चुनाव के लिए मंगलवार को होने वाले मतदान से पहले ताजा सर्वेक्षण में उपराष्ट्रपति कमला हैरिस और पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के बीच कांटे की टक्कर देखी जा रही है। हम आपको बता दें कि 60 वर्षीय कमला हैरिस Democratic Party की ओर से राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार हैं और 78 वर्षीय ट्रंप राष्ट्रपति पद के लिए Republican Party के उम्मीदवार हैं। चुनाव जीतने के लिए किसी उम्मीदवार को निर्वाचक मंडल के 270 वोट की जरूरत होती है। हालिया सर्वेक्षणों से संकेत मिलता है कि चुनाव का फैसला सात राज्यों Arizona, Nevada, Wisconsin, Michigan, Pennsylvania, उत्तर कैरोलिना और जॉर्जिया के नतीजों से होगा। इनमें से मिशिगन और पेंसिल्वेनिया 270 के आंकड़े तक पहुंचने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। The New York times और सिएना कॉलेज के सर्वेक्षणों में पाया गया है कि कमला हैरिस उत्तरी कैरोलिना और जॉर्जिया में ताकत हासिल कर रही हैं, जबकि ट्रंप ने पेंसिल्वेनिया में उनकी बढ़त का सिलसिला थाम दिया है और एरिजोना में अपनी बढ़त बनाए रखी है। न्यूयॉर्क टाइम्स के अनुसार सर्वेक्षण बताते हैं कि कमला हैरिस अब नेवादा, उत्तरी कैरोलिना और विस्कॉन्सिन में मामूली बढ़त पर हैं, जबकि डोनाल्ड ट्रंप एरिजोना में आगे हैं। अखबार की रिपोर्ट के अनुसार सर्वेक्षणों से पता चलता है कि मिशिगन, जॉर्जिया और पेंसिल्वेनिया में दोनों नेताओं के बीच कांटे की टक्कर है। सभी प्रमुख राष्ट्रीय और चुनाव के लिहाज से अहम राज्यों में सर्वेक्षणों पर नजर रखने वाले रियल क्लियर पॉलिटिक्स ने कहा है कि ट्रंप और कमला हैरिस के बीच बराबरी की स्थिति है। राष्ट्रीय सर्वेक्षण में ट्रंप शून्य दशमलव एक प्रतिशत अंक से आगे हैं, जबकि अहम राज्यों में पूर्व राष्ट्रपति को शून्य दशमलव नौ प्रतिशत अंकों की बढ़त हासिल है। द हिल के अनुसार राष्ट्रपति पद की दौड़ में कड़ा मुकाबला दिख रहा है और किसी भी उम्मीदवार को स्पष्ट बढ़त मिलती नहीं दिख रही। अपने अंतिम सर्वेक्षण में एनबीसी न्यूज ने कहा है कि सर्वेक्षण से पता चलता है कि कमला हैरिस को आमने सामने के मुकाबले में उनचास प्रतिशत पंजीकृत मतदाताओं का समर्थन मिल रहा है, जबकि ट्रंप को भी इतने ही प्रतिशत यानी उनचास प्रतिशत का समर्थन मिल रहा है। समाचार चैनल ने कहा, सिर्फ दो प्रतिशत मतदाताओं का कहना है कि वे चुनाव को लेकर अनिश्चितता की स्थिति में हैं। माना जा रहा है कि यह मुकाबला ऐतिहासिक होने वाला है और इतिहास में पिछले कई दशकों में व्हाइट हाउस यानी अमेरिका के राष्ट्रपति का आधिकारिक कार्यालय और आवास के लिए सबसे करीबी मुकाबले के रूप में दर्ज होने वाला है। इसमें चुनाव के दिन की उल्टी गिनती शुरू होने के साथ ही पूर्व राष्ट्रपति ट्रंप ने साल 2020 के चुनाव की कड़वी यादें ताजा करते हुए कहा है कि उन्हें व्हाइट हाउस नहीं छोड़ना चाहिए था। उनके इस बयान से यह आशंका पैदा हो गई है कि अगर वह कमला हैरिस से चुनाव हार गए तो शायद वह 5 नवंबर के मतदान के नतीजे को स्वीकार नहीं करेंगे। पूर्व राष्ट्रपति ट्रंप ने पेंसिल्वेनिया के लिट्ज में एक रैली में कहा, मुझे व्हाइट हाउस से नहीं जाना चाहिए था। मैं ईमानदारी से कह रहा हूं क्योंकि हमने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया था। हम आपको यह भी बता दें कि ट्रंप ने ताजा सर्वेक्षण को खारिज करते हुए कहा है कि यह Democratic Party के पक्ष में नहीं है। दूसरी ओर कमला हैरिस का कहना है कि पूरे देश में अपनी यात्रा के दौरान उन्होंने देखा कि लोग नफरत तथा भेदभाव को खत्म करने के लिए और आगे बढ़ने का नया रास्ता तैयार करने के लिए दृढ़ संकल्पित हैं।
कमला हैरिस ने मिशिगन के डेट्रॉइट स्थित एक चर्च में अपने भाषण में कहा, जब मैं अपने खूबसूरत देश में एक राज्य से दूसरे राज्य और एक चर्च से दूसरे चर्च की यात्रा करती हूँ तो मेरे मन को काफी सुकून मिलता है। मैं एक ऐसा राष्ट्र देखती हूँ जो नफरत और भेदभाव को खत्म करने और देश को आगे बढ़ाने के लिए नया मार्ग तैयार करने के वास्ते दृढ़ संकल्पित है। कमला हैरिस ने कहा कि अपने प्रचार अभियान के दौरान उन्होंने देखा है कि तथाकथित रेड स्टेट, जहां मुख्य मतदाता एक तरफा Republican Party को वोट देते हैं, और तथाकथित ब्लू स्टेट, जहां मुख्य मतदाता एक तरफा Democratic Party को वोट देते हैं, के लोग इतिहास को बदलने के लिए तैयार हैं। अपने प्रचार अभियान के अंतिम चरण में कमला हैरिस ने कहा, मैं देखती हूं कि हमारे यहाँ युवा पीढ़ी, युवा नेताओं की संख्या अच्छी खासी है। यह देखकर आपको प्रेरणा मिलेगी कि वे किस तरफ बदलाव के लिए एकजुट हो रहे हैं। उन्होंने कहा, मुझे इस पीढ़ी के बारे में जो बात पसंद है वह यह है कि वे हमेशा उत्सुक रहते हैं। जब मैं अपने देश की यात्रा करती हूं तो मैं देखती हूं कि जो पड़ोसी कभी एक दूसरे के लिए अजनबी थे, वे अब एक दूसरे की मदद कर रहे हैं। उन्होंने यह भी कहा कि कुछ लोग भेदभाव को बढ़ाना चाहते हैं, नफरत फैलाना चाहते हैं, भय फैलाना चाहते हैं और अराजकता पैदा करना चाहते हैं, लेकिन हमारे देश में यह चीज यानी लोगों की एकजुटता दलीय राजनीति से कहीं अधिक महत्वपूर्ण है। कमला हैरिस ने अपनी टिप्पणियों में गाजा में युद्ध का भी जिक्र किया, जिसे राज्य में अरब अमेरिकी मतदाताओं तक पहुंचने के प्रयास के रूप में देखा गया। उन्होंने कहा, गाजा में मृत्यु और विनाश के पैमाने को देखते हुए तथा लेबनान में आम नागरिकों के मारे जाने और विस्थापन को देखते हुए कहा जा सकता है कि यह वर्ष मुश्किल भरा रहा है, यह विनाशकारी है। हम आपको बता दें कि पूरे प्रचार अभियान के दौरान कमला हैरिस इस चुनाव को देश की मौलिक स्वतंत्रता की रक्षा, संवैधानिक मूल्यों की रक्षा और महिलाओं के अधिकारों को सुनिश्चित करने वाले चुनाव के रूप में पेश कर रही हैं, जबकि ट्रंप अर्थव्यवस्था के पुनर्निर्माण और अमेरिका को अवैध प्रवासियों से मुक्ति दिलाने का वादा कर रहे हैं। इसमें यह भी खबर है कि अमेरिका भर में प्रारंभिक और डाक से मतदान पर नजर रखने वाले फ्लोरिडा विश्वविद्यालय के इलेक्शन लैब के अनुसार रविवार तक 7.5 करोड़ से अधिक अमेरिकी लोग अपना वोट डाल चुके हैं।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।